Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश से एक अच्छी खबर निकल कर आ रही है। समग्र शिक्षा उत्तर प्रदेश समग्र शिक्षा सभी जिलों में दस हज़ार छः सौ चौरासी पदों पर भर्ती की लेटेस्ट अपडेट, बड़ी अपडेट निकल कर आई है। Ten thousand six hundred eighty four total number of vacancies होने वाली हैं। उत्तर प्रदेश से वैकेंसीज हैं समग्र शिक्षा से, और जो विभाग है वो समग्र शिक्षा अभियान विभाग है। सभी जिलों में भर्ती होगी, सभी डिस्ट्रिक्ट में उत्तर प्रदेश की भर्ती होने वाली है। तो जो पूरी डिटेल है, क्वालिफिकेशन की डिटेल है, और साथ में क्या मतलब निर्धारित योग्यता क्या है, एज क्राइटेरिया क्या है, सैलरी क्या ऑफर करने वाले हैं, ये ड्यूरेशन क्या रहेगा, मतलब जॉब की ड्यूरेशन परमानेंट है या कॉन्ट्रैक्ट है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आगे वीडियो में आपको देखने को मिलेगी। नंबर ऑफ वैकेंसीज अगर आप देखेंगे, पदों की संख्या तो बड़ी है, दस हज़ार छः सौ चौरासी पोस्ट्स हैं टोटल। आगे बढ़ेंगे पूरी अपडेट के लिए। थर्टीन पेजेस की पूरी जो है ना ये पीडीएफ है, तो जो मेन मेन चीज़ें हैं वो कवर कर लेते हैं। महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय समग्र शिक्षा, समग्र शिक्षा का है ये, लखनऊ से जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद, जितने भी उत्तर प्रदेश में जनपद है, डिस्ट्रिक्ट है, उन सब के जो बेसिक एजुकेशन ऑफिसर है, डिस्ट्रिक्ट बेसिक एजुकेशन ऑफिसर हैं, उनको ये लिखा गया है। और इसमें बात की गई है कि क्या वैकेंसीज हैं वगैरह, तो इसको पढ़ के पूरा समझेंगे। फिलहाल वैकेंसीज नहीं आई हैं, लेकिन इसमें बात की गई है कि अगर इसमें डेट देखेंगे तो डेट बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है, आज या कल की डेट है, समझे ट्वेंटी फोर्थ अगस्त two thousand twenty four, चौबीस अगस्त दो हज़ार चौबीस को ये लिखा गया है। सभी शिक्षा अधिकारियों को, जो डिस्ट्रिक्ट के जो शिक्षा अधिकारी हैं उनको लिखा गया है। अब इसमें नियुक्ति होनी है, नियुक्ति होनी है तो अभी उनको डायरेक्शंस दिए गए हैं कि इतनी नियुक्ति होनी है, इतने महीने के लिए होनी है, या और इतने पोस्ट हैं, इसमें क्वालिफिकेशन कितनी रहेगी। Ten thousand six hundred eighty four E S C E educator के नाम से, मतलब शिक्षा विभाग है तो एजुकेटर ही भर्ती करेंगे ना। पचहत्तर जनपद में होगा ये, दस हज़ार छः सौ चौरासी विद्यालय में। संविदा कॉन्ट्रैक्ट की वैकेंसी शुरू में ग्यारह महीने के लिए रखेंगे, फिर क्या एक्सटेंड करते रहेंगे आउटसोर्सिंग के माध्यम से। Ten thousand three hundred thirteen rupees per month salary देंगे। अब इसमें जो क्वालिफिकेशन है, शैक्षणिक योग्यता अथवा वाला पहले देखेंगे। एज क्राइटेरिया रखी जा रही है, चालीस वर्ष तक के कैंडिडेट जो है ना अप्लाई कर सकते हैं। आवेदनकर्ता की अधिकतम आयु एक जुलाई 2024 के हिसाब से कैलकुलेट करेंगे। 40 इयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल कैंडिडेट फीमेल कैंडिडेट सब अप्लाई कर सकते हैं। ये जो है ना दिशा निर्देश भेजा गया है कि ऐसे ऐसे भर्ती करनी है, इतनी भर्ती करनी है। अभी विज्ञापन आपको शॉर्टली देखने को मिलेंगे। फिलहाल जो है शिक्षा अधिकारियों को ये लिख दिया गया है कि आपके जनपद में इतनी इतनी भर्तियां करनी है। डिस्ट्रिक्ट वाइज भी हम देखेंगे।
नर्सरी अध्यापक शिक्षा एनटीटी मतलब क्या क्वालिफिकेशन मांग रहे हैं, तो एनटीटी जो होता है, एनटीटी हो सकता है, मॉन्टेसरी ट्रेन हो सकता है। यहाँ पर देखेंगे टू इयर्स वाला जो डिप्लोमा है ना, अब ये क्लियर और लिख के आएगा उसमें जब एडवर्टीजमेंट आएगा। अब अगर टू इयर्स वाला डिप्लोमा समझें तो डीएलएड डीएड हो सकता है, और सीटी नर्सरी करके है, एनटीटी करके है, मॉन्टेसरी ट्रेंड रहेगा। नर्सरी अध्यापक शिक्षा मतलब बीएड नर्सरी हो सकता है इसमें फोर्टी इयर्स तक के कैंडिडेट। और साथ ही साथ जो है ना, जो होम साइंस वाले कैंडिडेट हैं, अगर ग्रेजुएशन किया हुआ है आपने जिसमें कि होम साइंस आपने एक सब्जेक्ट ज़रूर पढ़ा है फिफ्टी परसेंट या अबव मार्क्स के साथ, तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो क्योंकि एजुकेटर जो है ना, उनको थ्री इयर्स से सिक्स इयर्स तक के कैंडिडेट को पढ़ाना रहेगा। थ्री इयर्स से सिक्स इयर्स के कैंडिडेट बच्चों को, मतलब थ्री इयर्स से सिक्स इयर्स के बच्चों को पढ़ाना रहेगा, और उनका ही जो सर्वांगीण विकास आप कह सकते हैं, ओवरऑल डेवलपमेंट में जो भी चीज़ें शामिल होती हैं, चाहे वो मेंटल हो, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे वो भौतिक हो, फिजिकल हो, या फिर सोशल हो, या मेंटल हो, या फिर एजुकेशनल हो, वो सब पूरा देख रेख करना है इन एजुकेटर्स को। और इसीलिए nursery train, Montessori train, two years वाला डिप्लोमा या फिर होम साइंस वाले कैंडिडेट अगर ग्रेजुएट हैं फिफ्टी परसेंट या अबव मार्क्स के साथ, उन सबको मौका दिया जाएगा। और सभी जिलों में जो है ना भर्ती होनी है इसके। तो ये उनको लिखा गया है सभी शिक्षा अधिकारियों को कि ग्यारह महीने का, और शुरू में तो ग्यारह महीना के लिए ही होगा, आउटसोर्सिंग के थ्रू होगा। ऐसे विद्यालयों का चयन किया जाएगा जहां यू डायस के अनुसार विद्यालय की छात्र संख्या को एवं को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों की संख्या का कुल योग सर्वाधिक। तो वो खैर चयन करना वगैरह वो बेसिक शिक्षा अधिकारी वो देखेंगे उनको क्या है। और मेरिट लिस्ट कैसे बनेगा, इसमें एग्जाम नहीं होगा, इंटरव्यू नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। जैसे आप देखते हैं कस्तूरबा गांधी में आप अप्लाई करते हैं तो मेरिट लिस्ट बन जाता है एकेडमिक क्वालिफिकेशन के बेसिस पर, ठीक वैसे ही रहेगा। मेरिट सूची हाई स्कूल, इंटर, स्नातक या फिर डीपीएससी या एनटीटी एवं संबंधित डिप्लोमा, तो जो भी है ना आपका टेन ट्वेल्व ग्रेजुएशन डिप्लोमा किया है, एनटीटी किया, मॉन्टेसरी ट्रेन रहेंगे या होम साइंस में रहेंगे, उन सब के क्वालिफिकेशन प्राप्तांकों के आधार पर मेरिट बन जाएगा और उसी से सिलेक्शन हो जाएगा, मतलब एग्जाम वगैरह कुछ होगी ना। सेवा प्रदाता द्वारा उपलब्ध कराई गई अभ्यर्थियों की सूची मेरिट के आधार पर समिति द्वारा तैयार की जाएगी। तो इसमें लिख ही दिया कि मेरिट के आधार पर सूची तैयार की जाएगी, तो हो गया, मतलब एग्जाम होना नहीं है, इंटरव्यू होना नहीं, डायरेक्ट फिर काउंसलिंग के लिए जो सूची में आएंगे उनको बुला लिया जाएगा। अब ये कब आएंगे एडवर्टीजमेंट, क्योंकि अभी तो शिक्षा अधिकारियों को लिखा ही गया है कि ऐसा ऐसा सेलेक्ट करना है, इतने इतने वक्त में करना है।
सूची है कि प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा आवर्तक मद के अंतर्गत दस हज़ार छः सौ चौरासी विद्यालयों में संचालित को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों में पूर्व प्राथमिक शिक्षा में सहयोग देने हेतु दस हज़ार छः सौ चौरासी मानव संसाधन या एजुकेटर अवस्थापना हेतु कुल रुपए इतना लाख का अनुमोदन प्रदान किया गया है। मतलब राशि जो है ना दे दी गई है, स्वीकृत कर दी गई है। तो काफ़ी बड़ी राशि है, यहाँ पर आप देखेंगे। चौदह हज़ार दो सौ पचहत्तर लाख का जो है ना आवंटन किया गया। तो बहुत बड़ी राशि है जिसका आवंटन हो चुका है, प्रदान कर दिया गया है। ऐसा नहीं है कि अभी ये मांग रहे हैं, वित्त विभाग से ये मांग रहे हैं, ऐसा नहीं है, प्रदान कर दिया गया है। तो बस अब एडवर्टीजमेंट आएंगे, बेसिक शिक्षा अधिकारी इसको देखेंगे, सभी जिलों में कहाँ कहाँ पे है वो लोकेट करेंगे। 75 जनपद ना देख लेते हैं। अब मुझे लग रहा है लिस्ट भी दिया हुआ है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में कितनी वैकेंसीज आने वाली हैं। तो ये वैकेंसीज आपको शॉर्टली देखने को मिल जाएंगी, क्योंकि एक तो होता है ना सबसे पहले कि वित्त विभाग से वो लेना पड़ता है। तो अब आप देखेंगे आगरा में टोटल जो है ना वन सिक्सटी वन होंगी वैकेंसीज, अलीगढ़ में वन फिफ्टी नाइन, इलाहाबाद में टू एटी सेवन, अम्बेडकर नगर में वन फोर्टी वन, अमेठी में वन थर्टी सेवन और अररिया में वन हंड्रेड, आजमगढ़ में थ्री ट्वेंटी फाइव, बागपत में सिक्सटी फोर, बहराइच में वन सेवेंटी थ्री, बलिया में टू हंड्रेड ट्वेल्व एंड uh, इसी तरीके से सारा आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हैं। सभी डिस्ट्रिक्ट में जो है ना डिटेल्स दे दिए गए हैं। बहोदी तक आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या देख सकते हैं। हर डिस्ट्रिक्ट में तो कोई भी डिस्ट्रिक्ट कहीं, और मुझे लगता है उत्तर प्रदेश में ऐसा कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं रहता, बाहरी राज्य के कैंडिडेट है वो भी अप्लाई करना चाहेंगे तो इसमें कर सकते हैं। पचहत्तर जनपद है तो उतना तो पढ़ना पॉसिबल नहीं है। आप स्क्रीनशॉट ले लें, अठारह से बत्तीस तक मैंने शेयर कर दिया टोटल जो है ना। दो हिस्सों में बांटा, एक पीएम श्री स्कूल में बांटा है, कुछ स्कूल को पीएम श्री स्कूल में कन्वर्ट किया ना, और कुछ दूसरे नॉर्मल जो है। ट्वेंटी सेवन से फोर्टी वन तक आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर चाहें तो, या डिटेल नोट डाउन कर सकते हैं। फोर्टी टू, फोर्टी थ्री में भी है, और कानपुर देहात में one forty three. Serial number forty four से लेके फिफ्टी एट तक आप स्क्रीनशॉट अगर लेना चाहें तो। फिफ्टी एट से सेवेंटी वन तक अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो, या नोट डाउन करना चाहें। जो आपका डिस्ट्रिक्ट है दूसरे डिस्ट्रिक्ट के, तो टोटल सेवेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पर देखें, लास्ट में उन्नाव है और वाराणसी है, टोटल ten thousand six hundred eighty four vacancies दिखा दी गई। बस अब इनके एडवर्टीजमेंट आने बाकी है। अब ये एक साथ आएंगे या डिस्ट्रिक्ट वाइज आएंगे ये तो अभी देखना पड़ेगा, बट वैकेंसीज आने वाली है, बड़ी वैकेंसीज आने वाली है।